Hi friends, this is Mayur, you watching BEYOND BOLLYWOOD PLUS. आज हम बात करेंगे Hollywood film Deadpool and Wolverine की, लेकिन उससे पहले जल्दी से मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा and don't forget to press the bell icon. Film Deadpool and Wolverine, it's coming releasing in the world and in India also on July 26। इसे डायरेक्ट किया है Shawn Levy ने, जो Marvel Cinematic Universe में uh, अपना पहला कदम रख रहे हैं। अब इसके नाम ही बस काफ़ी है, ये दो जो कैरेक्टर्स है, Deadpool जो मार्वल की दुनिया से आते हैं और फिर Wolverine जो एक्समैन की फ्रेंचाइज से आते हैं। Deadpool even though you know काफ़ी इनकी फिल्में जो फिल्में हैं वो काफ़ी वायलेंट रहती है और भरपूर खून बहता है और मेन जो इनकी ज़ुबान है काफ़ी कड़वी है, you know जो भी मन में आता है मुंह में आता है ये बक देते हैं, शर्म हयाया ये कुछ देखते नहीं है। लेकिन इन सब के बावजूद इस कैरेक्टर Deadpool को इतने सालों से पसंद किया गया and I think that's largely down due to how Ryan Reynolds has portrayed I would say this very brattish but very likeable character. दूसरी ओर ऑब्वियसली एक्समैन के Wolverine, जो कि मैं मानता हूँ शायद एक्समैन फ्रेंचाइज के सबसे मोस्ट uh, प्रसिद्ध कैरेक्टर है, और Wolverine की मैं कहूँगा एक you know उनके अंदर एक माचोपन है और Hugh Jackman जो इतने सालों से ये कैरेक्टर प्ले कर रहे हैं एंड you know हर बार उन्होंने कमाल का काम किया है। और ऐसा नहीं है कि ये दो actors you know they have not shared the screen place before. अब जो एक्समैन एक्समैन की सारी फिल्में देखी, अगर आपको याद हो एक्समैन Wolverine ओरिजिन्स, उसके अंदर बेसिकली Hugh Jackman तो obviously he was Logan there, और लेकिन uh, जो Deadpool की आप शुरुआत देखें, he was born as Wade Wilson और वो Deadpool बाद में बने थे जब Deadpool फ्रेंचाइज आई थी। लेकिन Wolverine और Wolverine ओरिजिन्स में ये तो एक सुपर वेपन एक्स के तौर पे बन के आए थे और उस फिल्म के क्लाइमैक्स में लोगन वेड विल्सन इन्हें जो सुपर एक्स वेपन बना दिया है उसका खात्मा करते हैं। और अब तब किसने सोचा था कि इतने सालों के बाद you know कि ये दोनों फिर से दिखाई देंगे, और तब ये भी किसी ने नहीं सोचा था, था कि ये वेड विल्सन का कैरेक्टर जो बहुत बोलता है, कान में you know चुप ही नहीं होता है कि कान दर्द हो जाते हैं, और वो आने वाले you know सालों में दर्शकों का एक चहीता कैरेक्टर बन जाएगा एंड बाय बिकमिंग Deadpool. तो जब दो ऐसे बहुत ही लोकप्रिय किरदार एक ही छत के नीचे आते हैं, एक ही फिल्म के अंदर आते हैं, तो जाहिर है दर्शकों की काफ़ी एक्सपेक्टेशंस रहती है, there is lot of excitement. अब uh, मेरा ऐसा मानना है, I think unfortunately इन दोनों का आना which is I think good news, लेकिन uh, न जाने क्यों ऐसा लगा कि कोई कहानी खास थी नहीं यहाँ Director Shawn Levy और उनके बाकी राइटर्स के पास। 2017 में जो लोगन फिल्म आई थी उसमें तो अगर आपको याद हो Wolverine character it dies, तो फिर अब जो किरदार मर चुका है अब वो जिंदा कैसे आएगा। बस दो चीज़ होती है, या तो आप कुछ जैसे कि हमने एंड गेम में देखा था, आप इतिहास जाके बदल दें, या फिर जो मेरे ख्याल से बहुत फ़ायदेमंद होता है ऐसी सुपर हीरो फिल्म का, वो है शब्द मल्टीवर्स। बस I think इसी मल्टीवर्स में आप समझ जाएंगे कि अनेक लाखों दुनिया है और एक किरदार उसकी बाकी दुनिया में भी उसके रूप होते हैं। कहानी वही सिंपल है कि बस कि Deadpool की जो दुनिया है उसके अंदर उसे खतरा है। अब कैसे खतरा है, I think बेहतर होगा आप फिल्म देखें। और फिर आ, उन्हें चाहिए कि जो एक इंसान मर चुका है और उसे वापस कैसे लाया जाए। फिल्म की शुरुआत देखें तो बहुत अच्छी है। आप थोड़े शौक होते हैं कि Deadpool जा रहा है, Wolverine की कब्र खोद रहा है और उसकी कब्र खोदने से क्या मिलेगा। एक सेकंड तो आपको वैसे ही लगता है कि क्या पता, if you know that Wolverine has always had regenerative powers, कि क्या उस कब्र में से Wolverine निकलेगा। और Wolverine तो नहीं निकलता, बस उनका कंकाल निकलता है। और फिर uh, उनके कंकाल के साथ जो Deadpool करते हैं फिल्म के शुरू में, और जो ओपनिंग क्रेडिट से आप देखेंगे कि ऐसे उनकी हड्डियाँ, उनकी हड्डियों पे क्रेडिट्स आते हैं, नाम आते हैं, which I think obviously is a very very creative. और फिर जैसे ये कहानी आगे बढ़ती है, ज़्यादा कुछ कहूँगा नहीं, बेहतर है आप इस फिल्म को खुद देखिए। बस मुझे यही लगा कि from a story point of view इन दोनों का एक फिर से आना पर्दे पे लाजमी था। ना ही Director लीवी और ना ही उनके राइटर्स, उनके पास कोई दमदार कहानी नहीं थी। बस फिल्म के जो शुरू के ओपनिंग है सीन्स और फिर जो एंडिंग है, I think last twenty twenty five minutes वो काफ़ी अच्छा है। एंड बट बीच में बस एक मैं कहूँगा ये फिल्म ज़बरदस्ती की जोड़ी गई है। और I think अगर कम शब्दों में तो कहूँ तो राइटिंग इस फिल्म की बुरी नहीं है। जो लोग डार्क ह्यूमर पसंद करते हैं तो, और जिन्होंने मार्वल या एक्समैन दोनों की दुनिया पहले बहुत देखी है, तो इसके अंदर जो गैग्स है और ख़ासकर जो डिग्स है वो आपको काफ़ी हद तक समझ आएंगे। मैं सोच रहा था फिल्म देखते समय कि इन दोनों को वापस लाना और इस फिल्म में जैसा कुछ दिखाया गया है, पहले तो ये जो Deadpool का किरदार है उसका एक ऐसा नहीं कि पहले Deadpool वन और Deadpool टू में आपने उनका एक इमोशनल साइड ना देखा हो, लेकिन यहाँ पे अगर आप देखें कि जो मार्वल की दुनिया रही है उसके अंदर तो मेनली तो एवेंजर्स है, फिर there are other popular characters, लेकिन Deadpool बड़ी बड़ी एवेंजर्स की जो फिल्म है वहाँ तो उनका कोई योगदान रहा नहीं, वो एक उनकी दुनिया अलग रही है। And so I felt that you know this film, this story idea was born from Deadpool feeling left out from the Marvel Cinematic Universe. और बस ये फिल्म समझ लीजिए कि यहाँ Deadpool चाहते हैं कि वो uh, दुनिया को बताए कि वो एक एक dark super hero, flawed super hero तो है, लेकिन इस बार वो एक अच्छे सुपर हीरो बनेंगे और अपने शब्द में वो तो खैर अपने मुंह से ही तारीफ करते हैं और अपने आप को वो इस फिल्म में एक मार्वल जीसस के रूप में वो कहते हैं कि वो उस रूप में उभर के आए हैं। खैर कह तो दिया, लेकिन क्या उसे वो निभाएंगे? I don't I think जो Deadpool के फैंस हैं वो अच्छी तरह जानते हैं कि इस व्यक्ति का तो बस मुंह कभी बंद होता नहीं है और ना सिर्फ जो किरदार, चाहे वो Wolverine हो या बाकी किरदार हो उस फिल्म में, वो सब दंग रह जाते हैं कि ये आदमी, इसका मुंह कभी चुप होता ही क्यों नहीं। Wolverine ओरिजिन्स में भी आपको याद था कैसे ल, आ, हमारे Wolverine वेड विल्सन को बोलते हैं कि भाई तुम्हारा मुंह चुप होगा कि नहीं, और फिर जब वो वेपन एक्स बन के आते हैं तो तब तो उनका मुंह सील दिया जाता है। तो खैर Ryan Reynolds, I think he is the heart and soul once of this film. हाँ, उनकी कई लाइंस है जो मेरे ख्याल से डिग लेती है and you also get a feeling as if कि मोर देन अ फिल्म यहाँ पे शायद मेकर चाह रहे थे कि बस थोड़ा लाइट हार्टेड हो और अपने आप पे हंसा जाए। और uh, खुद पहली तो यहाँ पे Deadpool अपने एक वेरिएंट, उसका जो रिप्रेजेंटेशन है मैं ज़्यादा कुछ कहूँगा नहीं, Deadpool अपने आप को भी मॉक कर रहे हैं। और फिर मुझे ऐसा लगता है कि जो पहले फॉक्स कंपनी, फॉक्स के जो भी एंटरटेनमेंट बिजनेस है उसे तो डिज्नी ने एक्वायर कर लिया था और you know you get a feeling as if this film is all about Disney mocking you know Fox creative earlier owner जो भी है कि आपने कैसे uh, uh, इसका Deadpool कैरेक्टर के साथ जस्टिस नहीं की। एंड सिमिलरली एक्सपेन के, you know they also mock at X-Men and X-Men characters. और जहां आपको ये फिल्म शायद ऐसा कहना चाहती है कि uh, uh, सबसे बड़ी गलती एक्समेन वालों ने ये की कि उन्होंने लोगन Wolverine को जो लास्ट फिल्म आई थी उसमें उन्होंने उसे मार दिया गया था। फिल्म के अंदर आपको ऑब्वियसली काफ़ी स्पूफ जैसा लगेगा, गैग्स लगेंगे, ज़्यादातर सीन आपको गैग्स जैसे ही लगते हैं, लेकिन कहानी कोई दमदार नहीं है, स्क्रीन प्ले इतना मजबूत नहीं है। बस I think दर्शकों को जो बस बांधे रखती है तो वही है, वो है electrifying performance, dark humour by Deadpool Ryan Reynolds. इस Deadpool कैरेक्टर को अगर आप देखें तो not just Marvel Cinematic Universe, लेकिन ओवरऑल कोई भी सुपर हीरो फ्रेंचाइज हो, और ये सबसे अनोखा कैरेक्टर है। और जैसा इसका स्वभाव है, गाली गलौज करना, बिलो द बेल्ट ओपनली बात करना, अब इन सब के बावजूद लोग इसे पसंद करते हैं, हम कह चुके हैं। और मेरी नज़र में मैं अगर इस कैरेक्टर का अगर एक बेस्ट डिस्क्रिप्शन दूँ तो जैसे कि ये कोई सुपर हीरोज की दुनिया का ये रसल पीटर्स है। और दूसरी और Hugh Jackman एज ऑलवेज, उनकी परफॉर्मेंस हमें काफ़ी अच्छी लगती है। और Wolverine का जो एक माचोपन है, you know, उसे एक इमोशनल साइड तो उनका हमेशा रहा ही है, और वही चीज़ जो आपको Hugh Jackman द्वारा पिछली फिल्मों में देखने को मिली होंगी, एक्समैन की फिल्मों में। And you see something You know वही इंटेंसिटी, वही इमोशन आपको Hugh Jackman के चेहरे पे दिखते हैं। बाकी कैरेक्टर्स में आपको कुछ ढेर सारे सरप्राइजेस देखने को मिलेंगे, मैं ज़्यादा कुछ कहूँगा नहीं। अब इसका जो विलन भी है, पहले तो जैसे लग रहा है कि एक ब्रिटिश कैरेक्टर है और जो कि सभी दुनिया ख़त्म करना चाहता है, वो कैसे करता है उसका विज्ञान आप खुद ही देख लीजिएगा। एक्टर्स ओवरऑल अच्छे लिए हैं, it's just that कि फिल्म में इतनी कुछ कहानी नहीं थी। जो मेन विलन का कैरेक्टर है उसके बारे में भी मैं डिस्क्लोज नहीं करूंगा, नहीं तो सस्पेंस रिवील हो जाएगा। बड़ी उम्मीद है इस फिल्म से। अगर आप क्रिटिकल एनालिसिस से देखें तो from a story and screenplay point of view यहाँ पे मार्वल के पास ज़्यादा कुछ नहीं था, लेकिन purely from a fan following और the cult following of these two characters, मेरा ऐसा मानना है कि uh, भले कि जो जेन्युइन फैंस है, जो Wolverine और Deadpool के फैंस है, वो तो ज़रूर इस फिल्म को जाके देखेंगे। रही बात रेटिंग की, तो मैं इस फिल्म को देता हूँ पाँच में से दो स्टार्स।